नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूट्यूब चैनल में तो आज के इस वीडियो में हम आपको परियावन प्रियुक्षक प्रियुक्षादा सायक यानि की लेब असिस्टेंट वह अन्य पुल 434 पदूप जो वैकेंसी जाए थी यूके त्रिपलस्ती में उसका नीचे डिस्क्रिप्ट में एक लिंक होगा उस पर आप जैसी क्लिक करोगे तो आप आजाओगे यूके त्रिपलस्ती की ओफिस्ट वेबसाइट पर यहां पर कुछ आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा यहां से देखिए आप परियावन प्रियुक्षक और प्रियुक्षा पर क्लिक करना है यहां पर इसके बाद आप आज होगे यूके त्रिपलस्ती की ओटियार पोटल पर फ्रेंट्स मैं आपको बता दू लेब एसिस्टेन परियावन प्रियुक्षक जो 434 वदू वेकेंसिस आई है जिसमें बिभिंद प्रकार के पद हैं उसमें सिर्फ आपक के OTR पोटल पर पहले रेजि Giving किया है अगर आपने रेजिटरेशन किया है तो आपको नहीन रेजिस्टेरेशन कनने की जडरूद नहीं है आप email ID और password डालके इस capture code पर click करके login कर सकते हैं अगर आप अपना password email कुछ भी भूल गए हैं तो आप forget email या forget password कर सकते हैं इसके बाद दूसरे candidate जो पहली बार UK तरपरसी का form fill कर रहे हैं पहली बार OTR कर रहे हैं जिन्हों अभी तब OTR भी नहीं किया है उनको candidate register here पर click करना है और पुराने candidate देखिए जब हम step 7 में जाएंगे वहां से आपको कैसे step को follow करना है इस वीडियो को आपको भी पूरा देखना है आपको पता चलिए कि आपको कैस form fill करना है लेकिन आपको register नहीं करना है आपको direct login करना है तो जैसे आप यहाँ पर click करोगे तो देखिए यहाँ पर देखिएगा आपका personal information यहाँ पर आपको अपना candidate name डालना है अपना पूरा name डालना है high school के certificate के according इसके बाद आप अपना mobile number डालना है mobile number active होना चाहिए जिसको OTP आ सेके इसके बाद email डालना है उसको आपको यहाँ पर enter करना है फिर submit करना है अगर friends आपके mobile number डालना है तो आपने email id पर चेक कीजिए वहाँ पर जो भी OTP यहाँ पर enter करना है इसके बाद कुछ ऐसा interface आपको यहाँ पर देखेगा आपका name, mobile number, email id जो है पहले ही यहाँ पर register हो गया है आप इसको आप change नहीं कर सकते हैं और इसके बाद आपको देखेए यहाँ पर नीचे आना है identity details में आपको यहाँ पर डालना है are you holding an adhar card? अगर आपके पास अधार कार्ड है तो yes कीजिए और यहाँ पर अधार कार्ड नमबर डाल लिए यहाँ पर name डाल लिए जो अधार कार्ड में है अगर आपके पास नहीं तो आप no कीजिए इसके बाद आपको देखे other type of identity देनी पड़ेगी जहाने की passport, pen card, driving lessons आप दे सकते हैं अगर आप yes करते हैं तो देखिए यहाँ पर पूरी detail आपको डालनी पड़ेगी इसके बाद नीचे देखिए additional information यहाँ पर आपको data bird डालनी है मैंने आप data bird डाल दी है और जैसी आप data bird डालोगे आपकी age automatically यहाँ पर count हो जाएगी ठीक है और age की करना एक साथ 2020 से की जाएगी यानिकि एक जिलाए 2020 से की जाएगी इसके बाद आपको nationality आप डाल देना है चूच करके Indian इसके बाद देखिए are you orphan यानिकि आप अनाथ है तो yes कीजे नहीं तो आपको no करना है इसके बाद यहाँ देखिए father name है यहाँ पर आपको अपना father name डालना है यहाँ पर आपको प्रिफिक्स चूच कर लेना है जो भी आपको birth state है यहाँ पर आपको देखिए district डालना है और यहाँ पर आपको तैसिल डाल देना है इसके बाद आपको birth city आपको डालनी है यहाँ पर आपना phone number डालना है और यह optional है यह आप डाल भी सकते है यह नहीं भी डासे इसके बाद नेक्स्ट है permanent identification mark on body आपके body में को निस area domicile residential area आप कैसे इस्तान तो निवास करते है प्लेन या हिली आपको डालना है यहाँ पर डालना है यहाँ पर marital status आपको डालना है जो भी आपका marital status है इसके बाद next है domicile disability detail यहाँ पर देखिए whether domicile of उत्रकंट अगर आपके बास उत्रकंट का domicile है तो yes कीजी यहाँ प यहाँ पर आपको अपना issue district डालना है और आपको यहाँ पर date डालनी है जब कब issue हो आपको अगर आपके बास domicile नहीं है तो आप यहाँ पर no कर दीजिए आपको इसके बाद देखिए next step डालना पड़ेगा next step में देखिए आप अगर high school intermediate आपने उत्रकंट से किया है अगर आप यह भी no कर देते हैं यानि कि आप domicile भी no कर देते हैं इसको भी no कर देते हैं तो आपको देखे तीसरा है इसको yes करना ही पड़ेगा अगर आप इसको भी yes नहीं करोगे तो आप form fill नहीं कर सेथे ठीक है यानि कि इन तीनों में से एक भी condition आप पर apply होती है तो आ यहां पर yes कर देता हूँ और मैंको यह दोनु कंडिशन फिल नहीं करनी पड़ेगी, तो मैं यहां डिटेल डाल दूँगा, इसके बाद मैं category में आ जाऊँगा, यहां पर category चूच कर दूँगा, अगर मेरी general category है तो मेरे कुछ detail यहां पर डाल दी नहीं पड़ेगी, अगर मै EWS यह कोई other category चूच करता हूँ तो हाँ पर detail मेरे को डालनी पड़ेगी, ठीक है, जैसे certificate number, issue district और issue authority का नयम, और certificate issue date आपर डालनी पड़ेगी, इसका next है, sub category resolution detail, अगर आप PH candidate है, दिव्यांग है, a differently abled person है, तो आपको यहां पर yes करना है, नहीं तो no कर देना है, अगर yes करते Rehabilitation Office Employment Exchange में आपका register है, तो यहां पर डालना पड़ेगा, ठीक है, और नहीं तो आपको no कर देना है, इसका देखे, are you an departmental of utrakhand freedom fighter, अगर आपके धर में कोई सोतनता संग्राम सिनानी है, अगर आप departmental है freedom fighter के तो yes कीजिए, और yes करने पर detail डालनी पड़ेगी, no करेगी तो आपको save next पर click करना है, जैसी आप save next करोगे, आप आजाओगे next step पर, यहां पर देखे, आपको अपना permanent address और correspondence address डालना है, देखे, permanent address क्या होता है, जहां के आप सताही निवासी है, ठीक है, और correspondence address होता है, जहां भी जेंट बाप रहे हैं, ठीक है, तो permanent address में आपको आपका room number डालना है, house number, अगर नहीं है तो आप इसको छोड़ सकते हैं, इसके बाद building number, building name आपको डालना है, ठीक है, इसके बाद यहां पर post office name आपको डाल देना है, area and locality अगर नहीं है तो छोड़ सकते हैं, landmark है तो डाल दीजिए, इसके बाद state आपको select करना जरूरी है, और district आप के दोनों address save है, तो यहां पर आपको tick कर देना है, ऐसा करने से आपके दोनों address save हो जाएंगे, अगर नहीं है तो आपको इसको tick नहीं करना है और यहां पर correspondence address की detail डालना है, इसके आपको सारी detail फिल करने के बाद, save and next पर click करना है, तो जैसी आप इस पर click कर गोए, आप आप के step 3 में यहाँ पर देखे other details अगर आप उत्रकंड employment office में register है तो आपको यहाँ पर yes करना है और अपनी detail यहाँ पर डाल देनी है registration number, employment office district, date of registration और validity अगर आप नहीं है तो आप simply यहाँ पर no कर देजए अगर आपका employment office का card expired हो गया तो आप यहाँ पर wrong detail फिल ना करें आप simply यहाँ पर no कर देजए अगर आपके बास दो साल का नहीं है तो no कर देजए इसके बाद अगर आपको UPSC, SSC, State Features Board ने कभी blacklist किया तो yes किजए नहीं तो no कर देजए अगर आप ग्रामिन एरिया से तो आप बूरल करेंगे अगर आप सहरी एरिया से तो आप अर्बन करेंगे फिक है इसके बाद देखे place of schooling इसमें भी आप last 10th qualification अगर government सी किया तो government कीजिए और private सी किया तो private कीजिए, father का qualification डालना है, father का occupation यहसाई क्या है father का, तो आपको यहाँ पर डाल देना है, इसके बाद देखे mother qualification डालना है, जो भी आपकी mother का qualification है, mother का occupation डालना है, और इसके बाद देखे mode of preparation कैसे आप तयारी करते हैं, next step को family की annual income यहाँ पर एक select कर लेंगे, जो भी आपकी family की annual income है, ठीक है, इसको select करने के बाद आपको save and next पर click करना है, देखे इसके बाद हम आपकी step 4 में, यहाँ पर देखे हमें qualification डेटेल डालनी है, सबसे बहले हम डालेंगे 10th की detail, यहाँ पर हम 10th select करेंगे high school, इसके बाद year select क पास किया है, तो मैंने 2015 में किया है, इसके बाद course का नहीं as it, इसको select कर लेंगे, subject यहाँ पर इसको select कर लेंगे, इसके बाद state आएगा, तो यहाँ पर आप state डाल दीजिए अपना, इसके बाद board university यहाँ पर ध्यान दीजिए friends, अगर आपका board उत्रखंट board है, तो state board कीजि अगर आपका cbsc, cbsc केजिए, अगर आपका board इसमें नहीं है, तो आपको other board पर click करना है, तो मेरा उत्रखंट board है, तो मैंने आपको click कर दिया, result में आपको pass कर दिना है, course duration आपको one year डाल दिना है, 10th का, remark आप छोड़ दीजिए, डालना चाहते था आप कुछ भी डाल सकत percentage automatic आजागी, और यहाँ पर आपको division डाल देनी है, जो भी आपकी division है, इसको add कर देना है, इसी परकार से आपको देखिए, डालनी है, 12th की detail, 10 plus 2, और देखिए, जो 434 post 2 पे vacancies आईए, तो 12th की detail डालनी important है, ठीक है, तो 12th की detail डालता हूँ, 10 plus 2, year मैंने डाल दिया है, जि किया है, तो आप इस phone phone नहीं फिल कर सकते, आपको साइन सेलेक्ट करना पड़ेगा, इसके बाद देखिए, सब्जेक्ट देखिए, यापर आपको अपने सारे सब्जेक्ट की चूज को लेने है, one by one, पहले मैंने हिंदी कर लिया, इसका दूसरा है English, तीसरा मैंने chemistry कर लिय चौथा मेरा physics था, और पांचवा मेरा है math, अगर आपका biology है, तो biology सेलेक्ट कर लिजिए, ठीक है, इसका state आप डाल दीजिए, board का नामे आप डाल दीजिए, जो भी आपका board है, result type में पास कर दीजिए, course duration one year, और remark आप छोड़ सकते हैं, और मेरा ये marks आ गया, 500, percentage automatic आजाओगी, और division यहाँ पर मैंने select कर लिया, देखिए, फिसको आपको add कर दिना है, और यहाँ पर देखिए, आपकी 10th की detail, 12th की detail add हो गई है, अब आपको अपनी graduation की detail add कर नहीं है, देखिए, friends, कुछ post है, ऐसी है, जिनमें सिर्फ 12th pass हो, तो आप fill कर सकते हो, और कुछ post है, ऐसी है, जिनमें आपको graduation की detail डालनी पड़ेगी, अगर आप graduate नहीं हो, तो आप 12th pass के लिए eligible हो जाओगी, और 12th pass जो vacancies है, उसका form आप fill कर सकते हो, अगर आपके बास graduation की qualification है, BSC है, तो आप इसको add करके, next पर आपको click करना है, ठीके, आप graduation की detail यहाँ से add कर सकते हैं, यहाँ पर graduate करके, अगर नहीं हो, तो आप इसको छोड़ दीजे, और यहाँ पर next पर click करना है, इसके बाद देखिए work experience है, यहाँ पर आपको no कर देना ह अगर आपके बास है, तो yes कर दीजे, इसके बाद फिर next करना है, इसके बाद आप आप आजाओगे step 6 में, यहाँ पर आपको document photo upload करना है, देखिए सबसे पहले आपको दाल लिए photo, photo का size होगा 30 से 100 kb की बीच में, इसके बाद signature size होगा 20 से 50 kb की बीच में, इसके बाद आप save next पर click कर देना है, तो इसके बाद कुछ ऐसा interface देखिएगा, यहाँ पर देखिए आप फिर जाओगे third number पर, प्रयोक साला सायक वाले में, advertisement number 34, UKCCC 2021, इसके आगे apply hairpop को click करना है, इसके बाद देखिए step first फिर से दिखा रहा है, दिखाना तो नहीं चाहिए था, आप सिर द detail आपके ठीक है, तो फिर से save next कर दीजिए, आप आप आजाओगे step 7 में, यह जो है काफी important step है, इसको आप अच्छे से देखिए, आप देखिए friends, you can apply for the below post, तो मेरी age है 22 year, अगर आपकी age 18 year है, तो आपको यहाँ पर हो सकता है, सायथ कम post दिखाए, आप जिन जिन पोस्ट मेरे पास है, और इसके बाद duration 1 year, और minimum percentage में आपर past आपको click करना है, ठीक है, यहाँ पर percentage दालनी नहीं है, past आपको click करके इसको enter कर देना है, इसको एंटर कर देना है, इसके देले में जो क्या चाहिए, 12 past चाहिए, subject मेरे को यहाँ पर एक चूच कर लेना है, कोई भी subject, इन अगर किसी और post के लिए आप eligible हैं, माली आपने diploma किया है, तो आप देखें, pharmacist का form fill कर सकते हैं, तो यहाँ पर देखें, आपको pharmacy diploma की detail डालनी पड़े की, अगर आपने नहीं किया तो इसको रहन दीजिए, जिसके विली भी आप eligible हैं, उसको आप tick कर सकते हैं, ठीक है, और य तो देखें, यहाँ पर अगर उपर scroll करेंगे, तो यहाँ पर आपकी post दिखाएगा, जिस दिसके लिए आपने apply किया है, तो मैंने एक किया है, परियाँ प्रविक्षक वाला, दूसरा मैंने किया है, lab assistant वाला, ठीक है, तो मेरी यहाँ पर दो post दिखा रहा है, इसके बाद सारे detail दिखाएगा, अगर आपकी detail में कुछ mistake है, तो आप यहाँ से edit कर सकते हैं, और friends, यहाँ पर थोड़ा ध्यान दिजिएगा, अगर आप किसी post के लिए eligible नहीं है, आप से गलते से tick हो गया है, तो यहाँ पर आपको edit भी कर सकते हैं, इसके बाद आप सारे section को edit कर सकते ह इसके बाद आपको जाना है place पर, यहाँ पर आपको प्लेज डाल दिना है, जहां से आप form fill कर रहे हैं, इसके बाद देखे, exam, center, preference, first choice आपको डालनी है, जो भी आपकी first choice है, इसके बाद आपको second choice डालनी है, next आपको payment gateway, यहाँ पर देखे, आपको तीन gateway दिखाएगे हैं, आप किसी एक gateway से payment कर सकते हैं, आपको कोई भी card हो चलेगा, आपकी पास SBA, ICIC bank, किसी भी bank का card हो, उससे आप payment कर सकते हो, तो मैंने SBA से select कर लिया, pay पर मैंने click कर दिया, इसके बाद आपको agreement gateway देखेगा, यहाँ पर आपको debit card, credit card, net banking, किसी से भी payment कर सकते हैं, तो मैं debit card से क जानना चाहता हूँ, यहाँ पर मैं card number डालूँगा, expiry date, CVB मेरको डालना है, जो card के पीछे होता है, इसके बाद मैं make payment पे click करूँगा, make payment पे जसी click करूँगा, आपकी mobile number ए OTP आएगा, उस OTP को यहाँ पर enter करने से, आपका payment successfully हो जाएगा, आपके 300 रुपे कर जाएगे, और आपका form जो है successfully submit हो जाएगा, ठीक है, इसके बाद आपने form का print भी लेख सकते हैं, तो इस प्रकार से आपको step by step परियाओन प्रिवेक्श्य का form फिल करना है, अगर इसके बाद भी आपको कोई समस्या आती है, या आपकी कोई query है, तो नीचे आप comment कर सकते हैं, उसका reply ह comment box में देंगे, तो यह था इस video का end, thanks for watching and God bless you.